दोस्तों नमस्कार, आप सभी का स्वागत है एक बार फिर से मियो technical पे। दोस्तों आज वीडियो में हम बात करेंगे लोन की या कर्जे की। कर्जा दोस्तों एक ऐसा दलदल है जिसमें आदमी एक बार फंस गया तो निकलना बहुत ही मुश्किल है। और मान लिया किसी ने मदद कर दी तभी आप निकल सकते हैं, या आपकी इनकम बहुत अच्छी हो तब निकल सकते हैं। लेकिन ये अगर एक बार आपकी आदत बन चुका है तो आप जीवन भर इससे नहीं निकल सकते। तो पहले दोस्तों अपने इन आदतों को आप चेंज कीजिए, अपने आप को कंट्रोल कीजिए। गलतियाँ होती कहाँ से हैं ये हमें पता ही नहीं चल पता ही नहीं चलता और धीरे धीरे हम उस रास्ते पर निकल पड़ते हैं। छोटी छोटी चीज़ों की परचेजिंग कर कर अपनी छोटी छोटी इच्छाओं को पूरा करने के लिए। आपके पास बहुत पैसे हैं, लाखों हैं, करोड़ों हैं, इनकम होने से नहीं मतलब आपकी इनकम जनरेट है। आप काम पे नहीं जा रहे हैं तब भी आपका काम चल रहा है, आपके पास इनकम आ रही है तब तो ठीक है, लेकिन वो भी एक, उसकी भी एक लिमिट है। तो दोस्तों शुरुआत कहाँ से होती है, वीडियो में लास्ट तक बने रहिएगा, चैनल को सब्सक्राइब करिएगा, वीडियो पसंद आए तो लाइक और शेयर करिएगा। तो इसकी दोस्तों शुरुआत कहाँ से होती है, इच्छाएं तो सभी की हैं क्योंकि हाईटेक है, लग्जरी लाइफ सभी चाहते हैं, भले उनकी इनकम उतनी हो, उस स्तर तक पहुँचने की हैसियत उनकी हो ना हो, इच्छाएं तो सभी इंसान की होती हैं। लेकिन दोस्तों शुरुआत होती है छोटी छोटी चीज़ों से। अधिकतर लोग मोबाइल से ही शुरुआत करते हैं। मोबाइल हो गया, बाइक हो गई, लैपटॉप हो गया, फ्रिज है, वॉशिंग मशीन, कार हो गई, आ, किसी का घर हो, घर का सपना है, जिसके जैसे सपने होते हैं। और इंसान की ये फितरत होती है, आदत होती है कि जो उसके पास नहीं है वही उसका सबसे बड़ा सपना बन उस समय रहता है, भले उसकी हैसियत ना हो। और यहीं पर होती है शुरुआत की, एक कर्जे की शुरुआत, कर्जे में फंसने की शुरुआत जिसको कह सकते हैं। अब आप मान लिया मोबाइल लेने गए, आपके पास दस हज़ार रुपये हैं, चार हज़ार, तीन हज़ार या पाँच हज़ार आपके पास कम है, तो आपने ये तो लोन ले लिया, फाइनेंस करवा लेंगे, क्योंकि फाइनेंस की सुविधाएं तो कंपनियां बैठी हैं लूटने के लिए, वो अपने पंजे फैलाए बैठी हैं, आइए, उनको तो पैसे, अपना पैसा लगा के ब्याज कमाना है आपसे, और आप नहीं दे पाएंगे समय तो आपकी ऐसी तैसी भी करना है उनको, उसके लिए भी तैयार बैठे हैं वो। यहाँ तक कि online जो कंपनियां हैं, फाइनेंस कंपनियां हैं, बजाज हो गए, एच डी एफ सी हो गए, बैंक भी करते हैं फाइनेंस, ये सब पैसे आप नहीं दे पाए तो आपकी को इतना अपमानित करेंगी, इतना परेशान करेंगे कि आप कुछ भी बेच के कहीं से भी उनको पैसे दे देंगे। बहुत ज़िद्दी हुए, बहुत हठी हुए तो आप उनको झेल ले जाएंगे। बाकी अधिकतर लोग अपना घर का कीमती सामान, ज्वेलरी वगैरह बेच के जो है पैसा अदा करते हैं। और रियल है, जीवन का ये सत्य है। इसलिए दोस्तों सुनिएगा ज़रूर लास्ट तक। एक अपना अनुभव भी है मेरा, मैंने शायद खुद किया है तब मैं बता रहा हूँ, मैंने झेला है। शुरुआत इसी तरह छोटी छोटी चीज़ें से होती है। हाँ, तो मोबाइल की हम बात कर रहे थे, या तो आप फाइनेंस करवा लेंगे दोस्तों, या फिर क्या करेंगे, किसी यार दोस्त से या परिचित से, रिश्तेदार से आप जो भी अमाउंट कम पड़ रहा है आप उधार उससे लेके आप सामान खरीद लेंगे। ये पहली चीज़ हुई, आप इसमें सक्सेस हो गए, आपने पैसा इनकम हुई आपकी, बाद में सैलरी आई या कहीं से बिजनेस से मिला पैसा आपने दे दिया। एक यहीं से मनोबल बढ़ा आपका, ये होती शुरुआत। इसके बाद कुछ दिन बाद आपको, क्योंकि इच्छाएं अनंत हैं, जीवन में कभी आपको सुकून से नहीं बैठने देंगी। उसके बाद आपको अगला सपना होगा आपका, अगर आप बाइक नहीं है तो बाइक की इच्छा होगी आपकी कि बाइक ले ली जाए। और ये इच्छाएं ऐसी होती है जैसे लगा कि बस ये सामान हो जाए हमारा जीवन अच्छा हो जाएगा। तो उसके बाद आपका दिमाग धीरे धीरे घूमने लगेगा कि बाइक कैसे ली जाए, कुछ पैसा इकट्ठा करेंगे, या तो सिस्टम ऐसे हो गए ज़ीरो डाउन पेमेंट पे भी हो जाता है फाइनेंस। आप घूमेंगे तो पता करेंगे लोगों से, आप उसको ले लेंगे। आप दूसरी चीज़ ले लिए, फ्रिज, उसके बाद फ्रिज, फिर वॉशिंग मशीन, लैपटॉप, फिर कार है, फिर घर है, क्योंकि सामान इतने हैं कि आप ख़त्म हो जाएंगे, आप फाइनेंशियल कभी स्ट्रांग हो ही नहीं पाएंगे। और इस तरह लेते जाएंगे आप, उलझते जाएंगे, आपकी सारी कमाई ये ब्याह लोन फाइनेंस कंपनियां वो कमा कमा के अमीर होती जाएंगी। आपके पास सामान तो हो जा रहा, लेकिन दोस्तों ये तरीका गलत है। मानता कोई नहीं, मैं भी नहीं माना था, लेकिन जब दोस्तों गिरा हूँ ना तो इतनी तेज़ लगी है कि अब आंखें खुल गई हैं। आप सोचते होंगे खुद तो फंस गए, तब समझ में आया। तो दोस्तों फंस चुका हूँ, समझ गया हूँ, इसलिए आया हूँ यूट्यूब पर अपने अनुभव साझा करने कि शायद एक दो को भी मैं रोक सकूं तो मेरी मेहनत और मेरा अनुभव सफल हो जाएगा।
तो दोस्तों, शुरुआत इनको रोकना कैसे है? आपके पास दस हज़ार हैं तो आप सात आठ हज़ार का मोबाइल ले लीजिए। नहीं, सबसे बढ़िया है, सबसे सुकून की लाइफ अगर जीना चाहते हैं तो दो ढाई हज़ार का कीपैड वाला मोबाइल ले लीजिए। आराम से बात ही तो करनी है। क्या जो व्हाट्सएप, फेसबुक, ये चलाओ वो चलाओ, दिन भर देखो, सबसे सुकून का रहता है। नहीं लेना ही है तो आप अपने बजट में लीजिए। मेरा उद्देश्य ये है, आप अपने दिमाग में बिल्कुल बैठा लीजिए कि मेरे पास जो बजट है, जितना मैंने इकट्ठा किया है, जो मेरी पॉकेट अलाउ कर रही है, उसी में मुझको सामान लेना है। आप सात आठ हज़ार का ले लीजिए, आपको पैसे भी थोड़े बच जाएंगे, आपके पास उधार भी नहीं होगा, किसी का लोन भी नहीं किसी कंपनी होगा, ना आपको ब्याज देना पड़ेगा। कोई भी सामान, ये तो मैं सो छोटा सा उदाहरण दे रहा हूँ, इसमें जो मैंने उदाहरण दिए हैं, बाइक है, मोबाइल है, लैपटॉप है, कार, घर, फ्रिज का, वॉशिंग मशीन, ये कुछ दिए हैं। बाकी बहुत सारे सामान मिलते हैं लग्जरी, एसी एसी का भी प्रचलन धीरे धीरे बढ़ रहा है। पहले बिजली बिल ना दे पाए, आगे दिक्कतें आए, और बहुत सारे इन्वर्टर हो गया, मतलब इतनी लग्जरी बना दी है वैज्ञानिकों ने कि आप कमाएं चाहे ना कमाएं, एक रुपये आपकी इनकम नहीं, आपके खर्चे चालू हो जाएंगे। मोबाइल तो रखेंगे ना आप, तीन साढ़े तीन सौ का रिचार्ज का हर महीने खर्चा आपका रहेगा। बाइक है, आप आपने नहीं लिया, पिताजी ने दिला दी, आप उसको सर्विस कराइए, पेट्रोल डालिए उसमें, आप कमा कुछ नहीं रहे लेकिन खर्चे आपके चालू हैं। तो आज की ज़िंदगी ऐसी हो गई है कि बहुत ही संभाल के, बिल्कुल साधारण, अगर इनकम है, आपको भगवान ने आशीर्वाद दिया है, आपको लक्ष्मी मेहरबान है तो तो कोई बात नहीं, आप कीजिए, खर्चा कीजिए, कोई बात नहीं। लेकिन दोस्तों थोड़ा सा अच्छा सोच के चलिए, आप दो पैसे बचा के रखिए अपने पास, भगवान ने आपको दिया है, आप किसी ज़रूरतमंद की मदद कीजिए वो पैसा बचा के। सिर्फ अपनी ज़िंदगी को लग्जरी मत कीजिए, पैसे फिजूल खर्ची मत कीजिए। उसी में से पैसा बचा के आपके आसपास लोग ज़रूरतमंद होंगे, आपके रिलेटिव होंगे ज़रूरतमंद, उनकी मदद कर दीजिए। उससे जो दुआएं मिलेंगी वो आपको और तरक्की देंगी, आपकी सेहत अच्छी रखेंगे, आपके परिवार को खुश रखेंगी। तो दोस्तों कुछ आ, मैंने बताना चाहा, समझाना चाहा दोस्तों, अगर समझ पाए हों लोग तो समझ जाएं, और अपने अगर शुरुआत कर रहे हों आप तो अपने उन कदमों को, बढ़ते कदमों को आप ब्रेक लगा दीजिए, रोक लीजिएगा।
और अपनी आमदनी, अपनी बचत, अपनी बजट के, अपने बजट के हिसाब से ही सामान खरीदिएगा। नहीं मत लीजिए, कोई ज़रूरत नहीं है। उसके बिना जीवन नहीं ख़त्म हो जा रहा है। जीवन सिर्फ आपको खाने से और परिवार को खुश रखने से, बच्चों को अच्छी शिक्षा देने से ही, यही उद्देश्य है जीवन का, यही उद्देश्य बना के रखिए। आप सामान, आपको भूख लगी, आपके घर में एक दिन राशन नहीं होगा तो आप ये लग्जरी सामान खा कर नहीं जी रहो, जी पाओगे। कितना भी घर में सामान भरा पड़ा हो ये, अगर भूख लगी है तो फिर खाना ही चाहिए। फिर ये लग्जरी सामान आपका कुछ नहीं साथ दे पाएंगे। ये सब सामान है, पैसों की माया है। आपके पास पैसा खूब है तब ये सुख देंगे, वरना इनको मेंटेनेंस मेंटेन करने में ही आपका बहुत पैसा ख़त्म हो जाएगा। तो दोस्तों अब मैं चलता हूँ, आज्ञा दीजिए और चैनल सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा और वीडियो लाइक और शेयर करिएगा दोस्तों। धन्यवाद दोस्तों।